गुड मॉर्निंग आप सबको बलवंत सिंह की तरफ से आदाब। यहाँ मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ, जैसा कि आप सब जानते हैं कि Enrollment Drive जो है वो शुरू हो चुकी है और उसके लिए चीफ़ एजुकेशन ऑफिसर रियासी की तरफ से एक आर्डर भी सर्कुलेट हुआ है और जिसमें Z N Os, D R Gs और डी एन ओ की नॉमिनेशन भी की गई है। हर जोन का Enrollment Drive के लिए एक ज़ेड एन ओ नॉमिनेट किया गया है। इस वीडियो का मकसद ये है कि उस आर्डर में एक फॉर्मेट जो डायरेक्टरेट लेवल का भी शेयर किया गया है, लेकिन वो डिस्ट्रिक्ट लेवल का है। यहाँ पे आपके सामने जो ये फॉर्मेट खुला है, ये मैंने कोशिश की है कि ये एच ओ आई लेवल का हो, जो एच ओ आईज़ को ऑन डेली बेसिस अपने जोन के ज़ेड एन ओ को फिल करके भेजना है। इसमें आप देख पा रहे हैं सबसे पहले सीरियल नंबर लिखा गया है, उसके बाद नेम ऑफ स्कूल, और यहाँ पे मैंने ए बी सी लिखा है, नेम ऑफ स्कूल को ए बी सी शो किया है, और आगे सेकंड कॉलम में टोटल Enrollment बिफोर ड्राइव मैंने एक एग्जांपल के तौर पर लिया है कि ड्राइव से पहले इस ए बी सी स्कूल में हंड्रेड एनरोलमेंट थी। उसके बाद टोटल न्यू एनरोलमेंट के कॉलम में मैंने फाइव लिखा है। इसका मकसद ये है कि पांच नए बच्चे इस नए सेशन में उस स्कूल में उनकी एडमिशन हुई है, वो इनरोल हुए हैं। और उसके बाद परसेंटेज इंक्रीज़, यहाँ पे आप जानते ही हैं कि हमको परसेंटेज निकालनी पड़ेगी और परसेंटेज यहाँ पे फाइव परसेंट मैंने लिखा है कि इस सेशन में फाइव परसेंट एनरोलमेंट में इंक्रीज़ हुई है। उसके बाद नेक्स्ट कॉलम उस फॉर्मेट का है न्यू Enrollment टुडे। तो इसका मतलब ये है कि आज मेरे पास एबीसी स्कूल में पाँच बच्चे आए हैं और पिछले साल जो एनरोलमेंट थी वो हंड्रेड थी और मैंने टोटल न्यू एनरोलमेंट में फाइव स्टूडेंट्स को यहाँ पे लिखा है। इसके बाद मैंने सेकंड डे भी लिया है, उसमें फिर मैंने पिछले साल की जो प्रीवियस सेशन की जो एनरोलमेंट है वो हंड्रेड शो की गई है, की है और उसके बाद मैंने सेवन लिखा है और नेक्स्ट सेवन परसेंट और नेक्स्ट कॉलम में न्यू Enrollment टुडे मैंने टू लिखा है। इसका मतलब है कि दो और बच्चे आ चुके हैं और दूसरे दिन मैंने इसको सात, जो टोटल न्यू Enrollment है वो सात कर दी है। इसी तरह से तीसरे दिन मैंने ज़ीरो शो किया है न्यू Enrollment टुडे में, यानी आज मेरे पास मेरे स्कूल में जो एबीसी स्कूल मैंने एग्जांपल के तौर पर लिया है उसमें कोई भी बच्चा नहीं आया है और वो सात के सात बच्चे टोटल न्यू Enrollment में शो हुए हैं। तो इस तरह से आपको डेली बेसिस पे जो एच ओ I level का फॉर्मेट है उसमें ये फिल करना है और जेड एन ओ को भेज देना है। जेड एन ओ की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि सभी स्कूलों की जब रिपोर्ट उनके पास आएगी तो उनको कंसोलिडेट करना है अपने जोन की उस रिपोर्ट को, उस इंफॉर्मेशन को, और उसके बाद कंसर्न जो डी आर जीज़ नॉमिनेट किए गए हैं उनको भेजना है और कंसर्न डी आर जीज़ जो हैं वो कंसर्न डी एन ओ को भेजेंगे और डी एन ओ इसको कंसोलिडेट करके डायरेक्टरेट लेवल पे ऑन डेली बेसिस सबमिट करेगा। इसमें बड़ी बात यह है कि मैं एच ओ आईज़ को कह दूं कि जो भी बच्चा आपके स्कूल में एनरोल करने के लिए आता है, न्यू एडमिशन के लिए आता है, तो उसको सबसे पहले आप आधारशिला पोर्टल पे चढ़ाएं और उसके बाद ही एनरोल Enrollment जो बाकी प्रोसेस है Enrollment का वो करें और उसके बाद आप इंफॉर्मेशन सबमिट करें। इस बार आधारशिला से मैच किया जाएगा इस रिपोर्टिंग को, इसलिए ये ध्यान रहे कि कहीं गलती ना हो जाए और बाद में ये पता चले कि हो सकता है एच ओ आई ने ट्वेंटी स्टूडेंट्स शो किए हैं कि हमारे स्कूल में न्यू Enrollment हुई है और आधारशिला पे कुछ और शो करे। तो इसलिए सबसे पहले जब भी आपके स्कूल में कोई बच्चा आता है उसकी पूरी फॉर्मेलिटीज़ लेकर सबसे पहले आधारशिला पे उसको इंटर करना है। मैं जेड एन ओ से रिक्वेस्ट करूँगा कि डेली बेसिस पर वो वन थर्टी पी एम तक ये रिपोर्ट सबमिट करेंगे और एच ओ I level पे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि वो इस रिपोर्ट को साढ़े बारह से एक बजे तक जेड एन ओ लेवल पर भेज लें। Thanks.